हेलो हेलो दोस्तों, मैं निशांत सिंह राजपूत स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel math magic Patna में। तो आपकी SSC GD 2022 की परीक्षा को देखते हुए आप सबके कमेंट आने के पश्चात मैंने जीके जीके का सीरीज तो शुरू किया ही था, अब मैंने Hindi का भी सीरीज शुरू कर लिया है। इसमें आपको डेली 20 क्वेश्चन दिए जाएंगे जो 40 मार्क्स के होंगे। तो आपको डेली आपका आपको बताना है कि कमेंट बॉक्स में कि आपके कितने मार्क्स आए थे आज। तो आज ये फर्स्ट वीडियो है, आज से ये रेगुलर रहेगा जब तक SSC GD का एग्ज़ाम नहीं हो जाता। तो बिना देरी किए चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जिसमें 20 क्वेश्चन है Hindi के SSC GD के लिए। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, दंत्य से उच्चारित वर्ण है। आपसे पूछ रहा है कि दंत दंत यानी कि दांत से उच्चारित वर्ण कौन से हैं। तो ऑप्शन ए त वर्ग, ऑप्शन बी प वर्ग, ऑप्शन सी क वर्ग और ऑप्शन सी ऑप्शन डी च वर्ग। तो आप लोग को पता ही होगा कि दंत्य से उच्चारित वर्ण त वर्ग है। त वर्ग का कोई भी आप शब्द बोलिएगा, त थ द ध न, सभी दंत्य से उच्चारित होते हैं। वही प वर्ग प वर्ग जो होते हैं वो ओष्ठ से होते हैं, जबकि क वर्ग क वर्ग क वर्ग और च वर्ग ये सब तालु से होते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, च वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है। तो देखिए च वर्ण का उच्चारण स्थान तालव्य है। Hindi भाषा में कुल कितने वर्ण होते हैं? बावन वर्ण, ये आप लोग को पता ही होगा। देखिए अगला क्वेश्चन, निम्न समूहों में से किस शब्द समूह की वर्तनी शुद्ध है? आपको शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। तो इसमें देखिए दिग्विजयी, कृतघ्न, क्षितिज, यही शुद्ध है। बाकी इसमें देखिए शिखर का ये इधर हर्षई होगा, प्रकृति का ये वाला री होता है और मस्तिष्क में ये स नहीं होता है, तो ये गलत है। जबकि सी नंबर ऑप्शन देखते हैं, जयश्री में इधर दीर्घ ही होता है, दैहिक में दीर्घ ए होता है, स्त्रियां में चंद्र बिंदु की मात्रा होती है। डी नंबर में देखिए क्या गलत है, वर्तमान, ये तो बिल्कुल सही लिखा हुआ है, जबकि अभिलाषा में हर्ष ही होगा, और अतिशीघ्र ये भी सही लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, चौसठ नंबर, इसमें क्या पूछ रहा है, Hindi स्वरों का वर्गीकरण जब जीभ के भाग के आधार पर किया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा भेद इसके अंतर्गत नहीं आएगा। तो इसमें क्या पूछ रहा है कि इसके अंतर्गत Hindi स्वर का वर्गीकरण जब जीभ के भाग के आधार पर किया जाता है तो कौन सा भेद इसके अंतर्गत नहीं आएगा। तो इसके अंतर्गत नहीं आने वाला है विवृत स्वर। जीभ की ऊंचाई के आधार पर विवृत, अर्धविवृत, अर्धसंवृत और संवृत में स्वरों का वर्गीकरण किया जाता है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं क्या कहलाते हैं? तो ये समुच्चय बोधक शब्द कहलाते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, छियासठ नंबर क्वेश्चन, Hindi में स्पर्श, घोष, महाप्राण, औष्ठन्य व्यंजन ध्वनि है। देखिए क्या है इसका ऑप्शन, भ, द, थ, ह। तो Hindi की स्पर्श, घोष, महाप्राण, ओष्ठ व्यंजन ध्वनि क्या है? भ है। ओष्ठ वर्ण में ऐसे भी आप लोग को पता ही होगा कि उ, उ, प, फ, ब, भ, म आता है। सड़सठ नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, कूपन और बिगुल किस भाषा का शब्द है? तो ये कूपन और जो बिगुल है ये फ्रांसीसी भाषा का शब्द है, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। भाषा से भी रिलेटेड क्वेश्चन SSC GD में पूछता है, तो जो जो क्वेश्चन है ये सब आप लोग याद कर लीजिएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। संकर शब्द का अर्थ है, संकर शब्द का क्या अर्थ है ये आप लोग से पूछ रहा है। तो संकर शब्द का अर्थ दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर बना शब्द होता है। वे शब्द जो दो भाषाओं के शब्दों को मिल मिलाकर बना लिए गए हों उन्हें संकर शब्द कहते हैं। संकर शब्द जैसे रेलगाड़ी हम लोग बोल सकते हैं, वर्षगांठ बोल सकते हैं। जैसे रेलगाड़ी, रेलगाड़ी में रेल क्या है? अंग्रेजी भाषा का शब्द है, जबकि गाड़ी क्या है? Hindi भाषा का शब्द है। तो दो भाषा को शब्द को मिलकर जो रेलगाड़ी बना है, इसको हम लोग संकर शब्द कह सकते हैं। उसी तरह देख लीजिए वर्षगांठ, वर्षगांठ में वर्ष संस्कृत भाषा का शब्द है और गांठ Hindi भाषा का शब्द है, तो वर्षगांठ, वर्षगांठ भी संकर शब्द का उदाहरण हो सकता है। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, घुड़सवार शब्द निम्न में से क्या है? तो आप लोग से घुड़सवार शब्द पूछ रहा है। तो घुड़सवार शब्द एक यौगिक शब्द है। बनावट के विचार से आप लोग को पता ही होगा कि शब्द के तीन भेद होते हैं, पहला रूढ़, दूसरा यौगिक और तीसरा योग रूढ़। और जिन शब्दों के खंड सार्थक ना होने रूढ़ कहते हैं, और ऐसे शब्द जो दो शब्दों के मेल से बनते हैं और जिनके खंड सार्थक होते हैं उन्हें यौगिक कहा जाता है। तो घुड़सवार का देखिए ये दो खंडों से मिलकर बना है और इसका एक सार्थक अर्थ है, तो इसीलिए घुड़सवार यौगिक शब्द है। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सत्तर नंबर, समुद्र का पर्यायवाची निम्न में से कौन सा है? तो समुद्र का पर्यायवाची शब्द रत्नाकर है, जबकि मक-, मकरंद का पर्यायवाची शब्द शहद, रस, पुष्परस, आसव, मधु इत्यादि हैं। वही देख लेते हैं वनिता का, तो वनिता का पर्यायवाची शब्द दारा, जोरू, वामांगिनी, कलत्र ये सब है। और वहीं गण का पर्यायवाची शब्द देख लेते हैं, तो गण का पर्यायवाची शब्द झुंड, समूह, समुदाय ये सब होता है। तो आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, नदी, समुद्र, तालाब और गंगा, इन शब्दों को क्रमशः सही पर्यायवाची वाली पर्यायवाची शब्द वाली पंक्ति को चुनिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सही? ऑप्शन नंबर सी, नदी का पर्यायवाची तरंगिणी, समुद्र का पर्यायवाची रत्नाकर, वहीं तालाब का पर्यायवाची जलाशय और गंगा का पर्यायवाची जाह्नवी होता है। तो नदी का पर्यायवाची तरंगिणी, समुद्र का रत्नाकर, तालाब का जलाशय, गंगा का जाह्नवी। देखिए इस क्वेश्चन को लाने का मकसद यही था कि एक क्वेश्चन में आपको चार क्वेश्चन याद हो रहे हैं, नदी, समुद्र, तालाब और गंगा।
तो इस तरह का क्वेश्चन देखिए, आपको तो लग रहा होगा कि ये एक क्वेश्चन है, लेकिन एक क्वेश्चन में चार क्वेश्चन है। अगर इन चारों में से कोई एक भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में आ गया और आपको फायदा कर जाएगा तो आप लोग बोलिएगा कि हाँ MATH MAGICpatna का क्लास से एक क्वेश्चन लड़ा था। तो यही है, यही उद्देश्य रहता है कि एक क्वेश्चन में मैं तीन चार क्वेश्चन ऐड क्यों कर देता हूँ। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, रात्रि का शुद्ध रूप निम्न में से क्या है? तो रात्रि का शुद्ध रूप आप लोग को पता ही होगा कि ऐसे लिखा जाता है, रात्रि र आकार त्र हर्षई। यहाँ पे देखिए दीर्घई दिए हुए जो कि गलत है। अब देखिए तिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है, जानने की इच्छा के लिए एक शब्द क्या होता है? तो जानने की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं? जिज्ञासा कहते हैं। तो जिज्ञासा देखिए शुद्ध वर्तनी ये है, ये भी जिज्ञासा ही लिखा हुआ है लेकिन ये गलत है, ये भी गलत है, ये तो जिग्नेश, ये तो ऐसे ही गलत है। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि श्रोता के लिए किस सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है? तो श्रोता एक मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम होता है। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। देखिए उत्तम पुरुष में जैसे मैं और हम हो जाते हैं, वही मध्यम पुरुष में तू, तुम, आप हो जाते हैं और अन्य पुरुष में वह, वे। तो श्रोता के लिए श्रोता, तू, तुम का उदाहरण है, इसीलिए मध्यम पुरुष सर्वनाम का इसके लिए उपयोग किया जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, यह गाय अधिक दूध देती है, उक्त वाक्य में अधिक विशेषण किसकी विशेषता बता रहा है? तो यहाँ पे जो अधिक है वो किसकी विशेषता बता रहा है? दूध की। यह गाय क्या अधिक देती है? दूध ही ना अधिक देती है, तो ये किसकी विशेषता बता रहा है? दूध की। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, लड़का सोता है यह वाक्य संबंधित है। तो लड़का सोता है यह एक अकर्मक वाक्य है। देखिए अकर्मक वाक्य कैसे है, जिस क्रिया के व्यापार तो कर्ता से हो पर जिसका फल या प्रभाव किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु अर्थात कर्म पर पड़े उसे ही क्या कहते हैं? अकर्मक क्रिया कहते हैं। अकर्मक क्रिया, तो यही लड़का सोता है ये क्या है? एक अकर्मक क्रिया है।
देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, वचन की दृष्टि से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो वचन की दृष्टि से देखिए लता का एक वचन लता और बहुवचन लताएं, ये सही है। घोड़ा का एक वचन घोड़ा और बहुवचन घोड़े। किताब का एक वचन किताब और बहुवचन किताबें। वही मित्र का एक वचन मित्र दिए हुए हैं और मित्र का बहुवचन मित्रवत दिया हुआ है, जो कि गलत है। मित्रवत नहीं बल्कि मित्रों होता है। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द की पहचान कीजिए। तो इसमें से स्त्रीलिंग शब्द क्या है? काशीदाकार, जुर्राब, पाजामा या घाघरा। तो इसमें से स्त्रीलिंग शब्द क्या है? जुर्राब है। और ये लोग जो हैं काशी, काशीदाकार, पजामा, घाघरा, ये सब क्या है? पुल्लिंग है। देखिए हाथी का स्त्रीलिंग पूछ रहा है, तो हाथी का स्त्रीलिंग हथनी होता है। हथनी शुद्ध रूप से ऐसे लिखा जाता है, ना कि ऐसे। यहाँ देखिए हाथिनी लिखा हुआ है, यहाँ पे हर्षई और दीर्घई ये सही है, लेकिन आ लगा दिया इस कारण से गलत है। यहाँ पे देखिए आ भी लगाए हुए और दीर्घई है था में, था में दीर्घई नहीं हर्षई होता है, और ये तो हाथी नहीं, ये भी गलत ही है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? हथिनी। अब देखिए अगला और लास्ट क्वेश्चन आप लोग के बीच 80 नंबर। देखिए क्या है, सूची एक में दिए गए धातु को सूची दो में दिए, सूची दो में दिए प्रत्यय से सुमेलित कीजिए। तो सूची एक में दिया हुआ है धातु और सूची दो में प्रत्यय, इससे आपको सुमेलित करना है। तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, पाठ के साथ लगेगा अक, क्योंकि पाठक आप लोग को पता ही होगा। चाल के साथ क्या लगाएंगे, आक, चालाक होता है। वही झटक के साथ क्या लगेगा, आ, झटका। वही पशु के साथ क्या लगेगा, एक। तो आपका ए का चार, ए का चार कौन सा ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में, एक ही ऑप्शन में दिया हुआ, यानी कि आंसर आपका सही आंसर बी हो जाएगा। तो ये था आप लोग के बीच SSC GD के लिए Hindi का 20 क्वेश्चन। आप लोग बताइएगा कि आप लोग को 20 में से कितने सही हुए, उस अनुसार आप अपना मार्क्स बताइएगा कि 40 में से कितना मार्क्स आप लोगों का आया है, ताकि और फिर इसके बाद मैं आपको डेली Hindi का 20-20 क्वेश्चन लाऊंगा। वहीं जबकि मैं Previous Year GK का सीरीज भी चला रहा हूं, जो कि तीन तीन दिन हुआ है अभी शायद, और आज चौथा दिन का वीडियो अपलोड होगा। तो अगर आप लोग जीके का वीडियो नहीं देख रहे हैं तो आप एक बार जाके देख सकते हैं, उससे आपको एग्जाम में काफ़ी सहायता मिलेगी। और SSC GD का Hindi अब आप आप लोग मुझ पे छोड़ दीजिए। बीस बीस क्वेश्चन में से बीस क्वेश्चन लड़ाने का गारंटी मेरा रहा। जब तक एग्जाम होगा तब तक ये सीरीज चलने वाला है। डेली बीस क्वेश्चन आप लोग के बीच आएगा। और ये इस क्वेश्चन का पीडीएफ आप लोग Telegram चैनल से अगर नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइएगा, क्योंकि जितना भी सीरीज में मतलब जितना भी क्वेश्चन आप लोग को पढ़ाऊंगा सारा क्वेश्चन आपको Telegram चैनल पे पीडीएफ के रूप में मिल जाएगा, जिसे आप डाउनलोड करके दोबारा प्रैक्टिस भी कर सकते हैं या फिर प्रिंट आउट निकलवा के भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और उसका आंसर शीट भी मैं Telegram चैनल पे ही अपलोड कर देता हूँ। तो यही था आज के वीडियो में। मिल मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।